Hello students, YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुप्तों का धार्मिक एवं सामाजिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पहले वाले वीडियो में हमने गुप्तों का जो न्याय प्रशासन था और गुप्तों की शासन व्यवस्था थी, गुप्तों की संस्कृति कैसी थी, इन सब के बारे में हमने पढ़ा है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो यदि आप लोगों ने YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, और हम लोगों का आप समर्थन करें ताकि आपको और भी अच्छे से अच्छे वीडियो मिल मिल सके। आप हमारा प्रोत्साहन कीजिएगा। तो पढ़ते हैं गुप्तों का धार्मिक एवं सामाजिक जीवन। गुप्तों का धार्मिक जीवन। गुप्त राजाओं का शासनकाल ब्राह्मण अर्थात हिंदू धर्म की उन्नति के लिए प्रख्यात है। गुप्त शासक वैष्णव धर्म के अनुयायी थे तथा उनकी उपाधि परमभागवत की थी। उन्होंने वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान किया, परंतु स्वयं नैष्ठिक वैष्णव होते हुए भी उनका दृष्टिकोण पूर्णतया धर्म सहिष्णु था तथा वे किसी भी अर्थ में प्रतिक्रियावादी नहीं थे। उनकी धार्मिक सहिष्णुता एवं उदारता की नीति ने इस काल में विभिन्न धर्मों एवं संप्रदायों को फलने फूलने का समुचित अवसर प्रदान किया था। वे बिना किसी भेदभाव के उच्च प्रशासनिक पदों पर सभी धर्मानुयायियों की नियुक्तियाँ करते थे। सम्राट समुद्रगुप्त ने अपने पुत्र की शिक्षा दीक्षा के लिए प्रख्यात बौद्ध विद्वान वसुबंधु को नियुक्त किया था। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने शैव, वीरसेन तथा बौद्ध आम्रकार्द्दव को क्रमशः अपने प्रधानमंत्री एवं प्रधान सेनापति के रूप में नियुक्त किया था। फाहियान जो स्वयं बौद्ध था, उसकी धार्मिक सहिष्णुता की प्रशंसा करता है। ठीक है, कुमारगुप्त प्रथम के काल में बुद्ध, सूर्य, शिव आदि की उपासना को समान रूप से राज्य की ओर से प्रोत्साहन प्राप्त हुआ था। नालंदा में विख्यात बौद्ध विहार उसी के समय में स्थापित किया गया, जिसे राज्य की ओर से धन दिया गया। स्कंदगुप्त के शासनकाल में पाँच जैन तीर्थंकरों की पाषाण प्रतिमाओं का निर्माण करवाया गया था। वैन्यगुप्त नामक एक परवर्ती गुप्त शासक ने, जो शैव था, वैवर्तिक संघ नामक महायान बौद्ध संस्थान को दान दिया था। यद्यपि गुप्तयुगीन प्रजा को अपनी इच्छानुसार धर्माचरण की स्वतंत्रता प्राप्त थी, तथापि उत्तर भारत में वैष्णव धर्म अत्यधिक लोकप्रिय था। गुप्तकाल के बहुसंख्यक अभिलेखों में भगवान विष्णु के मंदिरों का उल्लेख मिलता है। विष्णु के अलावा शिव, सूर्य, नाग, यक्ष, दुर्गा, गंगा, यमुना आदि की उपासना होती थी। मंदिर इस समय उपासना के प्रमुख केंद्र थे। गुप्तकाल के अनेक मंदिर एवं उनके अवशेष आज भी आज भी प्राप्त हैं।
हिंदू देवी देवताओं के अतिरिक्त जैन एवं बौद्ध मतानुयायी भी देश में बड़ी संख्या में विद्यमान थे। इस प्रकार गुप्त युग में विभिन्न धर्मों एवं संप्रदायों में सामंजस्य एवं मेल मिलाप का वातावरण व्याप्त था। इस काल में अनेक विदेशियों ने हिंदू धर्म एवं संस्कारों को अपना लिया था। जावा, सुमाता, सुमात्रा, बोर्नियो आदि दक्षिणी पूर्वी एशिया के विभिन्न द्वीपों में हिंदू धर्म का व्यापक प्रचार हो चुका था। तो ये तो ये तो था गुप्तों का धार्मिक जीवन। अब हम पढ़ेंगे गुप्तों की सामाजिक व्यवस्था कैसी थी। गुप्तयुगीन समाज में वर्ण व्यवस्था पूर्ण रूपेण प्रतिष्ठित थी। भारतीय समाज के परंपरागत चार वर्णों, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र के अलावा कुछ अन्य जाति भी अस्तित्व में आ चुकी थी। चारों वर्णों की सामाजिक स्थिति में विभेद किया जाता था। वाराह मिहिर के अनुसार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र के घर क्रमशः पाँच, चार, तीन तथा दो कमरों वाले होने चाहिए। न्याय व्यवस्था में भी विभिन्न वर्णों की स्थिति के अनुसार भेदभाव करने का विधान मिलता है, परंतु इस समय जाति व्यवस्था उतनी अधिक जटिल नहीं हो पाई थी जितनी कि परवर्ती कालों में देखने को मिलती है। समाज के सभी वर्णों एवं जातियों में ब्राह्मणों का प्रतिष्ठित स्थान था, यद्यपि उनका मुख्य कर्म धार्मिक एवं साहित्यिक था, तथापि कुछ ब्राह्मणों ने अपने जातिगत पेशों को छोड़कर अन्य जातियों की वृत्ति को अपना लिया था। मृच्छकटिकम जो गुप्तकालीन रचना है, इसमें चारुदत्त नामक ब्राह्मण को सार्थवाह है या व्यापारी कहा गया है। इस ग्रंथ से पता चलता है कि उसका परिवार पिछली तीन पीढ़ियों से व्यापार तथा वाणिज्य का कार्य करते थे। स्मृति ग्रंथों में भी इस वृत्ति को ब्राह्मण वर्ण का आप धर्म, आपद धर्म कहा गया है। ये यह इस काल में व्यापार वाणिज्य के बढ़ते हुए प्रभाव का सूचक है। कुछ ब्राह्मण शिल्पकार का काम करते थे, जबकि कुछ युद्ध एवं सैनिक कार्यों में भी निपुण थे। इसी प्रकार क्षत्रिय जाति के लोगों ने भी व्यापार एवं औद्योगिक वृत्ति अपना ली थी। इस प्रकार सभी वर्णों की वृत्तियों में शिथिलता आती जा रही थी। कृषक, पशुपालक, धातुकार, तैलकर, जुलाहे, माली आदि के समाज में विशिष्ट जातियाँ गठित हो चुकी थी। अनेक मिश्रित अर्थात संकर जातियाँ भी अस्तित्व में आ चुकी थी। स्मृतियों में मूर्धावसिक्त, अम्बष्ट, पार्श्व, उग्रकरण आदि मिश्रित जातियों का उल्लेख हुआ है। समकालीन अभिलेखों में कायस्थ नामक पदाधिकारियों का उल्लेख मिलता है, जो पेशेवर लेखक थे तथा उनकी कोई विशिष्ट जाति नहीं बन पाई थी। गुप्तकालीन स्मृतियाँ शूद्रों को व्यापार, शिल्प तथा कृषि करने की अनुमति प्रदान करती हैं। बृहस्पति के अनुसार प्रत्येक प्रकार की वस्तुओं की बिक्री करना शूद्र का सामान्य धर्म है। उनमें से कुछ सेना में भी भर्ती होते हैं।
होते थे। मृच्छकटिकम से पता चलता है कि उज्जैनी में कुछ शूद्र अधिकारी थे। अब उन्हें महाकाव्यों तथा पुराणों के श्रवण का अधिकार भी मिल गया। यह समाज में शूद्रों के प्रति बदलते हुए दृष्टिकोण का परिचायक है। स्मृति ग्रंथों एवं फाहियान के विवरण से पता चलता है कि समाज में अस्पृश्यता प्रचलित थी। फाहियान अछूतों को चाण्डाल कहता है, जो गाँवों एवं नगरों के बाहर निवास करते थे, वे ही आखेट करते एवं मांस बेचते थे। गाँवों तथा नगरों में प्रवेश करते समय वे लकड़ी पीटते हुए चलते थे ताकि लोग मार्ग से हट जाएँ और उनके स्पर्श से बच जाएँ। समाज के सभी जातियों में ब्राह्मणों एवं क्षत्रियों की सर्वाधिक प्रतिष्ठा थी। ब्राह्मणों के साथ साथ क्षत्रियों को भी उपनयन संस्कार एवं वेदाध्ययन के अधिकार प्राप्त थे। कुछ वैसे जाति के लोग भी इन अधिकारों का उपभोग करते थे। वे ब्राह्मणों एवं विहारों को मुक्त हस्त से दान देते थे, अस्पताल खुलवाते तथा उनके निर्वाह की व्यवस्था भी करते थे। वैश्यों की श्रेणियां थी जो व्यापार वाणिज्य का संचालन करती थी। समाज में उनकी काफी प्रतिष्ठा थी। अब देखिएगा दास प्रथा। स्मृति ग्रंथों से समाज में दास प्रथा के प्रचलन का भी प्रमाण मिलता है। युद्ध में बंदी बनाए गए तथा ऋण न चुका सकने वाले लोग प्राय दास बनाए जाते थे। मृच्छकटिकम से पता चलता है कि दास के शरीर पर उसके स्वामी उसके स्वामी का पूर्ण नियंत्रण होता था, किंतु यहाँ दास प्रथा पाश्चात्य देशों की दास प्रथा के समान जटिल नहीं थी। एक निश्चित अवधि तक सेवा करने तथा ऋण चुका देने पर दास स्वतंत्रता प्राप्त कर सकने का अधिकारी था। उसके साथ व्यापार में मानवीय आचरण किया जाता था। स्त्रियों की दशा, तो गुप्त काल में स्त्रियों की दशा क्या थी? गुप्त काल में स्त्रियों को प्रतिष्ठित स्थान दिया गया था। सजातीय विवाह होते थे, ऐसे भी उदाहरण देखने को मिलते हैं। निम्न वर्ण की कन्या का विवाह उच्च वर्ण में हो जाता था, ऐसे विवाह को अनुलोम विवाह कहा जाता था। तो अनुलोम विवाह किसे कहा जाता था? निम्न वर्ण की तो कन्या हो तथा उच्च वर्ण का वर हो, वह अनुलोम विवाह होता था। स्मृति ग्रंथ इसकी मान्यता देते हैं। नारद एवं पाराशर की स्मृतियों से विधवा विवाह का समर्थन मिलता है। विधवा विवाह का भी विधान था। गुप्त युग में कन्याओं का विवाह है सामान्यतः बारह तेरह वर्ष की अवस्था में होता था, अतः उनका उपनयन संस्कार बंद हो गया। याज्ञवल्क्य स्मृति कन्या के लिए उपनयन एवं वेदाध्ययन का निषेध करती हैं। सती प्रथा का उल्लेख केवल 510 ईस्वी के भानुगुप्त के एरण अभिलेख में मिलता है, जिसके अनुसार उसके मित्र गोपराज की मृत्यु के बाद उसकी पत्नी सती हो गई थी। परंतु ऐसा प्रतीत होता है कि यह प्रथा न तो समाज में लोकप्रिय हो पाई थी और न ही कोई शास्त्रीय मान्यता ही मिल चुकी थी। तो देखिएगा, ये भानुगुप्त के एरण अभिलेख वाली सूचना कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, ध्यान से देखिएगा वीडियो। समाज में वेश्याओं के अस्तित्व का भी प्रमाण मिलता है। कामसूत्र में गणिकाओं को दिए जाने वाले प्रशिक्षण का विवरण दिया जाता है। इससे यह मालूम होता है कि व्यवसाय काफ़ी प्रचलित था। मुद्रा राक्षस से पता चलता है कि उत्सवों के समय बड़ी संख्या में वेश्याएँ सड़कों पर निकलती थी। मंदिरों में कन्याएँ देवदासी के रूप में नृत्य गान करने वाली देवदासियों का विवरण दिया गया है। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था तथा स्त्रियाँ स्वतंत्रता पूर्वक विचरण कर सकती थी। किंतु कुलीन वर्ग की महिलाएँ बाहर निकलते समय अपने मुँह पर घूंघट डालती थी। गुप्तकालीन स्मृतियों में स्त्री के संपत्ति संबंधी अधिकार को मान्यता प्रदान की गई तथा स्त्री धन का दायरा अत्यंत विस्तृत कर दिया गया। पुत्र के अभाव में पति की संपत्ति पर पत्नी का अधिकार होता था। नारद तथा कात्यायन आदि स्मृति स्मृतिकार कन्या को भी पिता की संपत्ति का अधिकारिणी मानते हैं। कात्यायन ने तो यह व्यवस्था दी है कि स्त्री का अधिकार होता और वह स्त्री धन के साथ इसे भी बेच सकती अथवा बंधक रख सकती है। समाज के उच्च वर्गों का जीवन सुखी तथा आमोदपूर्ण था। संगीत, नृत्य, नाटक आदि के द्वारा लोग आनंद लेते थे। युवकों को प्रणय कला की शिक्षा दी जाती थी। कामसूत्र में इस प्रकार के सुख संपन्न नागरिकों की दिनचर्या का वर्णन मिलता है, किंतु यही स्थिति समाज के निम्न वर्गों की नहीं थी। ठीक है ना? निम्न वर्ग है उसको अछूत की दृष्टि की तरह देखा जाता था, उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता था। ओके, तो ये वीडियो अंत तक देखने के लिए, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।